नमस्कार दोस्तों इनका कोशन इस परकार है वर्तमान समय में ये परियास कर रही है सरकारी नौकरी के लिए आगी के जिन्दगी के विशय में जानना चाहती है कि आगी के जिन्दगी कैसी रहेगी और नौकरी प्राप्त होने के कब से योग है higher authority post के लिए ट्राइ कर रहे है तो अमनेशिंद्री यह आपके सारे ही कोश्चंज पर रब विचार करेंगे जो भी मुझे आपके एतलि बताईगी पॉजितिव और नेगटिव के संदर्म में सारे ही चीज़ों पर विचार करेंगे किस बात का ख्याल रखना चाहिए और किस बात का ध्यान नहीं रखना चाहिए, किस बात को दिमाग में भी नहीं चलाना चाहिए सारे विशय पर पूर्ण रूप से टिपन नहीं करेंगे तो वीडियो काफी ज़ादा महतपून है, देखे, सीखे, समझे तो इनके हाथ पर जो मुझे पॉस्टिविटी दिखी न, वो थी प्रागर्स लाइन के संदरम में गजब की प्रगती के योग थे अतली परा, एकदम जानदार प्रगती के योग तो वो पहले मैं दिखाऊंगा, और आगे नौकरी प्राप्ती के क्या योग बन रहे हैं, वो दिखाऊंगा तो इनके जो प्रगती के योग थे न, उसको देखके तो एकदम मन प्रफुलित हो गया मजा सा आगया देखके, तो भी बस देखिया ये रहें प्रगती के योग, मतलब बड़े बड़े से हैं और कुछ राहू रेखा भी है, उसके भी मतलब को समझाया जाएगा बहुत से लोग इस प्रकार के कन्फूजन्स में होंगे कि अगर उनके हाथ पर प्रगती के योग रहें लेकिन ये जो कुछ राहू रेखा है ये रहे तो फिर क्या दिक्रते होती और क्या फाइदा होता है तो बस थोड़ा पेसेंस रखिये, इसके मतलब को वस्तार परुवक समझाने का प्रियाद किया जाएगा तो पहले positivity देखिये, बढ़िया प्रगती के योग बहुत ही कम cases में ऐसी वस्ता किसी भी जातक के अदली पर देखी जाती है मतलब ऐसे लोगों के लिए एकदम definitely मैं कह रहा हूँ 100% कह रहा हूँ कि ऐसे लोगों के लिए न, ये कहना बिलकुल भी अनुचित नहीं है कि ये बहुत भागे साली होते है जिन्दगी पर निरंतर तरक्की करते हैं, ये 100% शूर है क्योंकि ये समय समय प्रगती को दर्शारी है, जिन्दगी परैस और आम को दर्शारी है जिन्दगी पर कमफर्ड को दर्शारी है, तो भागे साली तो है और अगर आप आज भी इसी असमंजस में है, कि महिलाओं का कौन सा हाथ देखा जाता है तो इस असमंजस में बिलकुल भी ना रहे 100% केसे में राइड देखा जाता है, और राइड से ही प्रडिक्शन साते है और मुझे क्या आपती थी, कि मैं लेफ्ट देखो अटवा राइड देखो मैं राइड देखता हूँ तो मुझे काफी संतुस्टी मिलती है और मैं अभी प्रडिक्शन अच्छे तरीके से दे पाता हूँ यह तो मुझे लेफ्ट देखने में भी कोई विशे समस्या थी नहीं तो यह प्रगति का योग आपको दिख गए इसके उपरांद भी और भी पॉस्टिविटी थी जैसे कि देखो बागी रेखा बहुत अच्छी भी नहीं है लेकिन बहुत खराब भी नहीं है आगे भी बागी रेखा बन रही है यह और जिन्दगी का लास्ट लेकिन बढ़ियां है बढ़ियां लास्ट में बागी रेखा है और ये कुछ एक बढ़िया प्रापर्टी के योग डवलप कर रहे हैं जो की अच्छे हैं और ये भी सूरी रेका अच्छी है और आगे भी सूरी रेका आपकी काफी अच्छी फलित रूप से आपके इतली परवस्थेते हैं तो ये आपके टालेंटेड होने का परच्व करा रही है आपने जो परच्ष पूछा एक जौब के लिए ये आपके इतली हमें डेफिनेटली बता रही है कि ये लोग से परश्ण पूछते ये लोग कार्मे भी कर रहे हैं उस नौकरी को प्राप्त करने के लिए और एक तो ये अच्छी अवस्था है, कुछ-कुछ अच्छी है और कुछ थोड़ी स्वास्त की परशानी को भी दर्शाती है, बताऊंगा आगे, लेकिन कुछ-कुछ पॉस्टिविटी तो है, उसके उपरांत भी एक बालन्स अच्छा है, माइंड रेका है, और हिर्दरेका में, अ करा सकते हैं, मतलब 32-30 तक देती है, ये समझे लो, उसके बाद 36-30 तक मैक्सिमम लिमिट होता है, कि बरश्पती का स्क्वाइर आपको बेनेफिट देता ही देता है, 36-30 तक, इस बात को दिमाग में ही रखें आप, उसके बाद एक अच्छी मंगल्ड रेखा है, ये एक से चीज को आपने समझ लिया, कि आपकी एदली पर पॉस्टिविटी के आता है, इसके उपराद भी अच्छी शुक्र है, मंगर दोनों अच्छा है, बरश्पती अच्छी ही है, सैटरन अच्छा है, सन मरकरी अच्छी है, और आपकी चदरमा, इस सारे ही प्लैनेट्स ये भी एक बड़ी पॉस्टिविटी है, तो इस संदर में आपके जो प्रशनते हैं, उसको हम लेके चलेंगे, पहले पॉस्टिविटी देखो, अभी हम कुछ नेगटिव चीजों पर विचार करेंगे, जो काफी जाधा ताकतवर है, और पास्ट लाइफ में इसके रिगा मानसिक दवाब तो दे ही देती है, और वही पर कुछ आपके हर्ट लाइन पर भी एक समस्या बनी हुई थी, तो दोनों ही केसे में ये एकदम असपस्ट हो गया, कि जिन्दगी पर समस्या आई होगी, लेकिन ऐसे भी दैनिया नहीं रहती, लेकिन मानसिक दवाब के रूप लेकिन ये 25 से लेके 28 साड के वीच में, बहुत बड़ी मानसिक दवाब आई होगी, बहुत बड़ी, तो इन्होंने का जी हाँ, बहुत बड़ी मानसिक दवाब में मैं थी, और मुझे परिशानी भी पता, अलाकि मैं परिशानी को जिकर नहीं करूँगा, उतना परिशनल बात को शेर नहीं किया जाता, लेकिन इतना समझ लो कि बड़ी परिशानी थी, जिन्दगी बड़ी तकलीफ में थी, मतलब मानसिक दवाब है, सब कुछ रहने के बावजूद भी अगर आपकी मानसिक दवाब की स्तिती बनी हुई है किसी वज़ा से परस पर, तो आप काफ नहीं है, हमारे जो कंसल्टेंसी चार्जस है, वो तो आप हमें दे ही रही हो, तो मैं ये जो भी करना हूँ, राइड देखके, ये मैं सर्फ और सर्फ आपके लिए करना हूँ, क्यूंकि आपको अच्छी जानकारी मिले, मेरा एक ही उत्यश्य है, तो ये चीज़ा आपने स शक्षम है, तो आप उस एज को लेके भिलकल भी लापडवाही ना रखें, और अवेर हो जाएं, कि मुझे कैसे जिन्दगी जीना है, मैंने मानसी की सिती कैसे रखनी है, जिसके एवज में हमें ज्यादा परिशानी ना हो, जिसके एवज में ज्यादा तकलीफ हमें ना हो, जिसके वज में जिन्दगी जीने में हमें कोई भी परिशानी ना हो, अगर आप पहले से अवेर रहते हो ना कि इस समय मुझे कुछ परिशानी आनी है, तो कही न कहीं एक कॉंट्फिडेंस रहता है, चलो आगे अभी कराब समय है, तो आगे अच्छा भी आएगा, और कहीं कई एक डर नहीं रहती है आपके अंतर, इसलिए negativity बताई जाती है, और ये भी आपकी नियती है, ये मैं कोई भगवान वाला कार ये नहीं कर रहा है, कि मैं आपका बविश्य बता रहा हूँ, ये आपकी नियती है, कि इश्वर भी आपको जनाना चाहते हैं, आपको बतवा से, हमें अपना कोई बावाही नहीं करना, अगर आप कुछ हमारे से जानने में सक्षम हैं, अगर हम आपको कुछ बताने में सक्षम हैं, तो ये आपकी ही नियती है, हमारा व्यक्तिकत इसमें कोई ये नहीं है, कोई हाथ नहीं है, ये आपकी नियती है, कि आपको इश्वर एक रास्ता दिखाना चाह रहे हैं और आगे के लिए थोड़ा सा अवेर करना चाह रहे हैं मैं तो बस इसी सोच पर चलता हूँ मुझे तो बस यही समझ भी आता है और मेरा यह विजन बरकलीर है तो यह चीज आपने समझ लिए यह एक negativity थे उसके उपरांद थोड़ी से बुद्धर एकाम में करा भी है तो स्वास्त का ध्यान दीजिया देखो मेरा कार यह है मेरा कर्तब भी है बताना मेरा उद्देश यह है कि आपकी जिन्दगी ठीक हो और मेरा कर्तब भी अच्छ तरीका से बताना तो उस एवस में मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ कि आपकी थोड़ी सी ना पेट की समस्या की योग दर्शार ही है यह थोड़ी बहुत हैल्थी सूज को यह दर्शार ही है तो करपया करके अगर आप लापरवाही कर रही है तो बेलकुल भी ना करे तो यह आपके लिए अभी तो ठीक है अभी तो फिर भी आपकी उमर 30 वर्स की ही है लेकिन जैसे जैसे यह आयू बढ़ेगी वैसे वैसे आपकी समस्याएं बढ़ेंगी और ना चाहते वे कुछ ऐसी समस्याएं हो जाएंगी जो आपको तकलीफ देगी तो अभी से अवेर हो जाओ और प्रियास करो कि आगे ऐसा कुछ भी ना हो तो यह इनके विशेस रूप से नेगेटिविटी थी अभी इनके प्रशन थे कि नौकली में लेगी की नहीं देखो मैं तो असपस्ट हूँ और मैं बड़ा ही क्लियर हूँ बड़ा डिफाइंड तरीके से में ये चीज़ कह रहा हूँ और आपको मैं बताना भी चाहूँगा कि जैसी आपके सितियां आपके हाथ पर अवस्थित है आपके सूरी देखा के संतर में प्रोग्रस नाइन के संतर में 101% अगर आपने परियास किया ना देखो परियास शब्द का परियोग करना तो बहुत जरूरी है गर में बैठे जिंदगी पर किसी को भी कुछ भी नहीं मिलता तो उसको लेके हम ये कह दे आपको तो ये कहीं से भी उचित नहीं है तो यहाँ पर से अगर आपने प्रियास किया जैसे आपके अवस्थाई बनी हुई है 100% आपकी नौकरी होगी 100% लेकिन यहाँ पर मैंने एक टर्मेन कंडिशन को जोड़ा वो था प्रियास को लेकिए तो उस बात को आप दिमाग में रखिए और उसके accordingly जिंदगी पर कारे कर मां की कुछ आयो को लेके प्रशन थे जैसे कि किसायो में संभाव बनाए है तो अभी मैं जब प्राग्रिस लाइन को एलोबरेट करूंगा न तो शायद आप इस चीज़ को समझ पाए तो बच्पन से लेके चलते हैं एक दवाब तो मुझे दिखा बहुत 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 ब इसके उपरान तो कुछ राहू रेका था बच्पन में कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ दिक्कते रही होगी चुकि प्रगति के योग प्रसपर बने तो वैसा कोई फील भी नहीं होगा चगर में जनम वहा होता है यहाँ पर से दिक्कत आपके 19 में साड़ में थी फिर आ 29 में एक तरक्की फर 31 में 32 में साड़ के आसपास बहुत बड़ी तरक्की है मतलब अगर इस आयो में आपकी नौकडी नहीं विन तो फिर तो फिर तो विडम बना वाली बात है तो यहाँ पर एक बड़ी तरक्की के योग बने हुए है और अगर जातक ने प्रियास किया और बड़े ही इमानदारी प्रुवक किया तो 100% नौकडी प्राप्ती के योग बन रहे हैं ये 32 में साड़ की बात कर रहे हैं हम 32 एर्स के बाद एक बड़ी तरक्की आपके 34 में साड़ में है ये भी एक बड़ियां दिखा रहा है हमें 34 में में एक हल्की समस्या वियाला कि इस 48 एर्स में एक बणी वे फर तकरीब हैं आपके 52 में 55 में फर जिन्दगी तरी 58 में 58 के बास जिन्दगी समूथ है एक आपके 62 में तरक्की है फर 66 में है 66 के बाद भी लाइफ बड़ी समूथ करी जोकि जिन्दगी के लास् तक है और मंगल रेका के रूप में आपके अतली पर चीजे अवस्थित हैं तो विशेष कोई समस्या वाली बात नहीं है और विशेष कोई परिशानी वाली बात भी नहीं है जीवन रेका काफी अच्छी और विशेष चिंता करने के आवश्यक्ता भी नहीं है क्योंकि जीवन रेका पर प्रगती के योग बने बस इस बात का ध्यान रखना है कि महनत में किसी परकार का कमी नहीं होना चाहिए क्योंकि अगर आपको कोई obstacle कर सकता है तो वो आपका खोद का self महनत है अगर आपने उसको बहुत अच्छे तरीके से कर लिया तो definitely सफलता मिलेगी क्योंकि हाथ के हिसाब से कोई problem नहीं है फिर मुझे लोग बोलेंगे फिर क्या 100% हुआई है गुरू जी फिर कैसे आप बात कर रहे हो यह 100% कैसे हुआ कि आप कैसे बोले 100% नौकड़ी हो जाएगी यह तो सबी को पता है महनत करने से ही नौकड़ी होती है देखो यह तो सब को पता है यह तो सब को पता है कि महनत करने से नौकड़ी होती है लेकिन किस level की होती है यह नहीं पता न और किस age में मेनत करने से ज़्यादा फाइदा होता ये नहीं पता ना कुछ बच्चे हैं जो आपके आज पास ही होंगे या आपके दोस्त में तरह होंगे उनसे पूछे ना एक चीज कितना दिन से त्यारी कर रहे हो किसी भी नौकरी का हुआ क्यू नहीं क्यों कुछ-कुछ नमरों से लिया जा रहा है ये भी दो सवाल उटाश सकते हो ना मेनत तो वह बहु कर रहे हैं और मेनत वह भी वेक्ति कर रहे हो जो एक बर में निकाल ले ले रहे हैं तो यहाँ पर से महनद से चीज़ों को justify नहीं किया जा सकता, justify अगर आपका भागी अच्छा है ना, अगर आपके नसीब में कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको काफी प्रगती दिलाती है, और आप किसी वैसे चीज़ के लिए प्रियास रहत हो, जिसमें प्रगती अल्रेड क्योंकि मैक्सिमम सरकारी नौकरी करने वाले विक्ती का मैं हाथ देखता हूँ, मैक्सिमम अधिकारी का मैंने हाथ देखा है, मुझे तो उनके जिस समय सफलता में लिए प्रग्रस्टाइन दिखी है, अब आपका कंसर्प्स कुछ और होगा तो मुझे नहीं पता, लेकिन अगर आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो बेगदम ड्रस्ट करो हमारे पर, जिन्दगी जीने में मचा आएगा, और जो बात मैं आपसे करू ना, उसको कर लिया करो, और उसको माल लिया करो, बढ़िया रहेगा यह यहां पर बिना किसी एकुरेसी या बिना किसी अगर आपने सच्चे मन से कोई परियास किया होता ना, तो वो कभी विफल होते हैं, यह उसको एकदम से ब्रवाद होते वे नहीं दिखा गया है, तो परियास के रिगारिंग आपको काम्यावी जिन्दगी पर मिलते हैं, वो मुझे दिख रही है, बाकि प्लैर्स लगबग लगबग अच्छे कंडिशन समय, साट पैसर परसंट राज्यो का पल है, जिन्दगी अच्छ बहुत बेनिफिट होता है जिन्दगी पर, तो ये चीज़ समझ लिए अब आकी थम्ब, बढ़िया थम्ब है, अदिकाली तो बनना है, और जिस जॉब के लिए परियासरत है, ये बड़े नौकडी के लिए परियासरत है, तो बहुत चांसे से हैं कि जैसा आपका थम्ब है ये जातक को सफलता दिलाता है, ये स्ट्रॉंग थम्ब, इच्छा शक्ति और तक्षक्ति आपके अतली पर अवस्थित है, ये समान निबात नहीं है, इच्छा शक्ति कमाल की मुझे दिखी, तरशक्ति भी काफी अच्छे दिखी और कुछ महात्मा कांची निच्छर, एक जबरदस्त दिखने वाला थम्ब है, स्ट्रॉंग व्यक्तितों का परच करा रहा है, एक जानदार व्यक्तितों है आपका, मतलब जुकने वाली प्रस्नालिटी नहीं है, धम्ब सिर्फ आपको जुकने वाली प्रस्नालिटी को नहीं दर्शाता है, थम्ब अगर अच्छा ह थम्ब आपके ओवर और प्रिस्टनालिटी को दर्शाता है, आपके लॉजिक को दर्शाता है, आपके जिन्दगी जीने के तरीकी को दर्शाता है, तो बढ़िया थम्ब है, बाकि यहाँ पर से अभी दूसरा पिक मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यह निकारा, यह समझदा तो दर्शार ही आपकी फिंगर, बाकी बरश्पती के फिंगर टेंड कर रही है, यह दर्शाती है, कि ऐसे जातक बड़े अच्छे दालमी कास्ता क्या होते हैं, फिंगर के बीच में तोड़ी सी गयाप है, तोड़ी खर्चिले परविरतिक होते हैं, बर सेटन फिंगर बाकी फिंगर लंबे करें अच्छी क्रिटेविटी का यह परचगरार, यह दातक बहुत क्रिटेब परसन होते हैं, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं, कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं, अब चलिए हम आगे चलते हैं, तो आपकी बरश्पती, यहां से दबाब, यह दो रहा थोड़ा सा, लेकिन कुछ दोके के योग भी जिंदगी पर ते वो परस्पर मिलें, बाकी एक स्क्वाइर बन रहा है, बढ़ियां तो होगा, कुस तो होगा जिंदगी पर, कुस तो बढ़ियां पद प्राप्ती होगी, 32 में साड़ तक ही असाड़ है, बाकी य यहां से दवा आवे तो विक्ति गिजब के मैनती है, बाकी यहां पर से दो बागी रेका, बागी रेका जिंदगी के लास्ट में तो ज़्यादा बढ़ियां है, जहां से बागी का पूरा साथ, कुछ मूट स्विंग के प्राप्लम्स रही है, नॉर्मल ही है, बाकी बागी रेका तो बड़ी अच्छी दिखरी है हमें, स्ट्रॉंग फेट है, बढ़ियां है, फर देके लाइन ओफ एजोकेशन काफी अच्छा, जातक काफी समझदार मान सकता के, IQ लेवल बला जबरदस्त होता है, सूरी रेका एक है, पैत्रिक संपत्ति का साथ, ये भी सूरी रेक के ब्रांचे से, यहां से भी सूरी रेका चल रही है, आपकी नौकडी तो होगी, प्रियास करो, आप बढ़ियां नौकडी होगी, यहां से एक ट्रेंगल है, यहां से एक स्कॉायर सा बन रहा है, प्रॉपर्टीज, अर तिस साड़ के बाद प्रॉपर्टी के योग को ये है, वो तो होना ही है, खुदका होना है, सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कारकत है, स्ट्रॉंग लाइन से यह आपके, कही न कहीं, इंटलिजेंस लेवल का प्रचगराती, भूद थेश्त राग मासिक्ता का, और बुद्धि विवेक तो कमाल का है आपका, दोनों म स्टिक्स रेका, तीस में साड़ के बाद अच्छी हुए, उसके पहले तो बड़ी गरबर थी, बड़ी दवाव रही है, आपके 25-25, उसके पहले भी ठीक थी, कुछ ट्राइंगल से जो कहीं न कहीं, बरदास्त करने के चमता को बता रही है, मंगल अच्छा है, यो दिरिग आने वाले समय में कुछ विशेश कर सेटल्मेंट को दरशारी है, जिन्दगी पर, बुदर एका थोड़ी टूटी है, जो कहीं न कहीं आपके धन हानी को भी दरशारी है, सातिसा स्वास्त में कुछ परिशानी को भी दरशारी है, तो प्रापर केयर करो, कुछ एक बन रही ह अगर यह proper बनती है तो बढ़ियां graduate रेंगल बनाएगी लेकिन बढ़िया नहीं तो भी चरचा नहीं करूँगा आगे भी बन रही है तो बढ़ियां ही है बागी बागी रेखा च्छे सुलवाती दोर से बहुत बढ़ियां नहीं थी सोला वर्स के बार ठीक है आगे बे जिन्दगी पर चली है यह यहाँ से भी बागे रिका के ब्रांचे से है जो कहीं न कहीं जिन्दगी के लास्त तक दिख रहे हैं और कुछ मल्टिपल प्रॉपर्टी के योग भी मुझे दिख रही है और बढ़िया सूरी रिका है यह भी कह लग्जरी के लाइन्स वो तो मिलेगा शुक्र बढ़िया जंदगी अच्छी रहती है मंगल बहुत अच्छा भी नहीं ठीक है जहांसे कभी कबार एनर्जी में थोड़ी कमी लेकिन प्राक्रमी तो है कुछ टेंशन के लाइन है वेक्ति थोड़ा ज्यादा सोचते बाकि मं इनर्जेटिक है बढ़िया जीवन रेका और कंटिन्यू प्राग्रस लाइन जंदगी पर तरक्की ही तरक्की कुछ इरिटेशन जल्दी गुस्ता आने के योग यहां पर से दिख रहे हमें बाद बाकी विश्रेश कोई दिक्कत नहीं है ये ताइनी कदली का पूर्णता व सकते हैं धन्यवाद